Hellow friends, welcome to our class CG PAT class live में। uh, हमने ग्राउंडनट देख लिया और फिर uh, धान, मक्का ये सभी क्रॉप देख लिए हैं। अब आगे पढ़ते हैं हम लोग मूंग। तो मूंग बहुत बड़ा क्रॉप नहीं है, इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है, तो जो जो इम्पोर्टेंट है वो हम पढ़ लेते हैं। मूंग को और क्या बोला जाता है? मूंग को green gram बोला जाता है। इसका बॉटेनिकल नेम, वानस्पतिक नाम देखें तो विग्ना रेडियाटा, विग्ना रेडियाटा इसका बॉटेनिकल नेम है, वानस्पतिक नाम। इसकी जो फैमिली है लेग्यूमिनेसी फैमिली है, दलहनी फसल है ये, लेग्यूमिनेसी फैमिली। लेग्यूमिनेसी फैमिली को और क्या बोलते हैं? फैबेसी फैमिली। ओरिजिन इसका देखा जाए तो भारत इसका ओरिजिन है। जितने भी क्रॉप का ओरिजिन, उत्पत्ति स्थल भारत है, उस क्रॉप को आप अच्छे से याद कर लेंगे। इसकी क्रोमोसोम नंबर, गुणसूत्र संख्या देखी जाए तो टू एन बराबर ट्वेंटी फोर है, टू एन बराबर चौबीस के गुणसूत्र संख्या है। और जो इसमें अंकुरण होता है, इसमें जो जर्मिनेशन होता है वो ऊपरी भूमि होता है, ठीक है। इसमें जो जर्मिनेशन होता है वो ऊपरी भूमि होता है। और इसके दानों में प्रोटीन होता है पच्चीस परसेंट, इसके दानों में प्रोटीन पच्चीस परसेंट पाया जाता है। फैट यानी वसा पाया जाता है एक दशमलव तीन परसेंट और इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है साठ परसेंट, साठ परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। सीड रेट अगर देख ली जाए तो खरीफ सीजन में, खरीफ ऋतु में जो बोई जाती है उसका बारह से पंद्रह किलो पर हेक्टेयर सीड लगता है। और जो ग्रीष्म ऋतु में बोई जाती है उसमें पंद्रह से बीस किलोग्राम पर हेक्टेयर सीड की आवश्यकता होती है। फर्टिलाइजर की बात कर लें तो बीस किलोग्राम नाइट्रोजन, चालीस किलोग्राम फास्फोरस और फिर बीस किलोग्राम पोटास की इस, इसमें आवश्यकता होती है। आ, ये जो फर्टिलाइजर डोज होता है, रिकमेंडेड फर्टिलाइजर डोज, ये एवरेज में होता है। कहीं पर आपको बीस किलोग्राम नाइट्रोजन लिखा हुआ मिलेगा, किसी नोट्स में आपको तीस किलोग्राम नाइट्रोजन लिखा मिलेगा, तो ये एक एवरेज में होता है। आ, तो अलग-अलग नोट्स से अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे इस चीज़ पे, ठीक है। आ, अगर मूंग की बात करें तो ये स्वपरागण फसल होता है, ठीक है। इसमें स्वपरागण, स्वपरागण होता है, सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है। आ, पहली सिंचाई जो है इसमें, पहली सिंचाई बीस से पच्चीस दिन डीएस अर्थात डे आफ्टर सोइंग, मतलब कि बुआई के बीस से पच्चीस दिन बाद जो है पहली सिंचाई करनी चाहिए मूंग में। आ, और मूंग को किसी भी मौसम में उगाया जा सकता है, मूंग को किसी भी मौसम में उगाया जा सकता है। वैसे तो ये खरीफ की फसल है, लेकिन इसको किसी भी जो सीजन है उसमें उगाया जा सकता है। जैसे अपना मक्का है, मक्का डे न्यूट्रल प्लांट है, उसको किसी भी सीजन में उगाया जा सकता है। वैसे ही मूंग को भी किसी भी सीजन में उगाया जा सकता है। दानों की उपज अगर देख ली जाए इसमें तो दस से बारह क्विंटल पर हेक्टेयर इसमें उपज प्राप्त होता है, और जो खरीफ सीजन में। और ग्रीष्मकालीन जो मूंग लगाते हैं उसमें बारह से पंद्रह क्विंटल पर हेक्टेयर हमको सीड जो उपज है वो प्राप्त होता है। इसमें अगर बीमारी देखी जाए, इंसेक्ट देखा जाए तो इसमें लीफ कर्ल जो होता है, वायरस के कारण लीफ कर्ल नामक रोग होता है। और जो इसका अटैक होता है वो बुआई के 20 से 21 दिन बाद होता है। बुआई करने के 20 से 21 दिन बाद वायरस का अटैक होता है, लीफ कर्ल वायरस का, ठीक है। और फिर सफेद मक्खी, सफेद मक्खी जो होता है इसमें सफेद मक्खी लगता है जो कि मोज़ेक रोग फैलाता है, ठीक है। और ये जो मोज़ेक रोग होता है इसके लिए मेटासिस्टॉक्स दवाई है, इसको point one percent Metasystox, point one percent Metasystox का छिड़काव करना चाहिए 20 से 25 दिन के बाद, बुआई के 20 से 25 दिन के बाद मेटासिस्टॉक्स का छिड़काव करना चाहिए सफेद मक्खी के रोग के लिए, ठीक है। इसमें जो इंसेक्ट है, इंसेक्ट हैरी कैटरपिलर है, जैसिड है, लीफ हॉपर है, ये सभी इंसेक्ट इसमें पाए जाते हैं। और बस moong में हम इतना ही पढ़ेंगे। आगे हम देखते हैं urd के बारे में। urd जिसे कि black gram बोलते हैं इंग्लिश में, black gram, इसका वानस्पतिक नाम देखें, बोटेनिकल नेम विग्ना मुंगो। urd का जो बोटेनिकल नेम है वो है विग्ना मुंगो, ठीक। आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि जो moong का बोटनिकल नेम है वो है विग्ना रेडियाटा, रेडियाटा, और जो urd है उसका बॉटनिकल नेम है विग्ना मुंगो, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इसकी जो फैमिली है वो है लेग्यूमिनेसी। लेग्यूमिनेसी फैमिली को और क्या बोला जाता है, फैबेसी फैमिली। क्रोमोसोम नंबर देखें, गुणसूत्र संख्या तो टू एन बराबर ट्वेंटी फोर, ठीक है, ट्वेंटी फोर। और ओरिजिन देख ले, उत्पत्ति स्थल, तो इसका उत्पत्ति स्थल भी भारत है। हमने क्या पढ़ा था, moong का उत्पत्ति स्थल भी भारत था, इसका उत्पत्ति स्थल भी भारत है। जितने भी क्रॉप हैं जिनका उत्पत्ति स्थल भारत है वो आपको याद करके रखना है, ठीक है। आ, एक वीडियो में हम यही सब का जितने भी क्रॉप है उसका ओरिजिन और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो उसका बना देंगे, आप उसमें से नोट्स कर लेना, फिर भी अभी से याद रखना। जो भारत में उगाई जाने वाली दालें हैं, भारत में जो दाल उगाई जाती है उसमें urd का थर्ड, थर्ड स्थान है, तीसरा स्थान है, ठीक है। 75 से 90 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा, एनुअल रेनफॉल, जहां 75 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर तक वार्षिक वर्षा होती है, ऐसे स्थानों पे urd को सफलतापूर्वक उत्पादन किया जा सकता है। इसका जो टेम्परेचर है, ऑप्टिमम टेम्परेचर 24 डिग्री सेल्सियस से 32 डिग्री सेल्सियस इसको टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। इसके दाने में देखा जाए तो प्रोटीन होता है 24%, फैट होता है 1.3% और कार्बोहाइड्रेट होता है 60%। आप अगर पिछला नोट्स, पिछला वीडियो हमने जो पहले पढ़ा था moong के बारे में, moong में भी प्रोटीन जो है सिर्फ 25% था, इसमें 24%, दोनों का लगभग लगभग सेम है, ठीक है। फैट भी दोनों का सेम है, कार्बोहाइड्रेट भी दोनों में सेम है।
उत्तम जल निकास वाली बलुई दोमट मृदा, बलुई दोमट मृदा इसके लिए उपयुक्त मृदा है। अगर हर्बिसाइड देखें तो इसमें बेसालीन का प्रयोग किया जाता है खरपतवार को नष्ट करने के लिए। और इसकी जो उपज है 10 से 15 क्विंटल है इसके दाने की उपज। और जो urd क्रॉप है उसको चारे के रूप में, हरे चारे के रूप में भी उगाया जाता है। तो चारे के लिए जब उगाया जाता है तो हरा चारा जो है डेढ़ सौ से 200 क्विंटल पर हेक्टेयर प्राप्त होता है हमको हरा चारा, ठीक है। urd में हमको इतना ही देखना है, इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं, ठीक है। urd में इतना ही। धान में सिक्सटी सेवन परसेंट दाना एवं तैंतीस परसेंट भूसा होता है। धान में जो है दाना और फिर उसके भूसे का जो रेशियो है वो टू रेशियो वन होता है, ठीक है। ये याद रखेंगे, ये क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है पीएटी में। कपास में जो दाना है, जिसे कि दाना, कपास के दाने को बिनौला बोलते हैं और जो रेशा होता है उसको इंग्लिश में लिंट बोलते हैं, ठीक है। कपास में दाना जो होता है सिक्सटी सेवन परसेंट, सिक्सटी सेवन परसेंट और फिर उसमें जो रेशा होता है वो थर्टी थ्री परसेंट होता है, थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है। और कपास के बीज में देखें, कपास का जो सीड होता है, जो लिंट होता है उसके अंदर सीड होता है, सीड के ऊपर ही लिंट लगा हुआ था। तो कपास का जो बीज होता है उसमें पंद्रह से बीस परसेंट तक तेल पाया जाता है, ठीक है। और मूंगफली में देखें तो मूंगफली में सत्तर परसेंट दाना, और दाना, मूंगफली के दाने को कर्नल बोला जाता है, इस चीज को याद रखेंगे, कर्नल। मूंगफली में जो दाना होता है, जब हम मूंगफली को छीलते हैं जो उसके अंदर निकलता है दाना, उसको बोलते हैं कर्नल, ठीक है। मूंगफली के दाना को कर्नल बोलते हैं और जो कर्नल है वो सत्तर परसेंट कर्नल पाया जाता है और फिर तीस परसेंट छिलका पाया जाता है, जिसे कि सेल बोला जाता है। तो मूंगफली में जो है सेलिंग परसेंट, सेलिंग परसेंटेज निकाला जाता है छिलके और दाने का रेशियो, ठीक है। तो दाना हमारा सत्तर परसेंट और जो हमारा छिलका है वो है तीस परसेंट, तो ये भी देखा जाए तो टू रेशियो वन होता है, ठीक है। इसके अलावा देखें मूंगफली के दाने में चालीस से चौवालीस परसेंट तक जो है तेल पाया जाता है मूंगफली के दाने में, और इसमें प्रोटीन देखा जाए तो बीस से बाईस परसेंट तक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। सरसों और एवं राई की बात करें तो इसमें तैंतीस परसेंट तेल पाया जाता है, थर्टी थ्री परसेंट तेल पाया जाता है और सिक्सटी सेवन परसेंट इसमें जो है खली निकलता है तेल के अलावा। सोयाबीन की बात करें तो इसमें सोयाबीन को और किस नामों से जाता है, जाना जाता है, तो सोयाबीन को गरीबों का मांस के नाम से जाना जाता है, गरीबों का मांस इसको और बोनलेस मीट के नाम से जाना जाता है, बोनलेस मीट, ठीक है। जिस क्रॉप को अदर नेम से जाना जाता है वो आप याद रखेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो सोयाबीन में 40 से 42% प्रोटीन, 20 से 22% ऑयल होता है। अगर अलसी में देखें तो अलसी में तेल होता है 35 से 40%। अरंडी में देखें तो अरंडी में जो तेल होता है 45% होता है। कुसुम एवं सनफ्लावर में 40% तेल होता है, ठीक है। तो ये जितने भी तिलहन क्रॉप थे उनकी, उनमें जो ऑयल परसेंटेज था ये हमने देख लिया। आगे हम सभी जो क्रॉप्स हैं उसमें प्रोटीन जो परसेंटेज है और फैट परसेंट है ये का इस इन सभी का भी अलग-अलग कंबाइन वीडियो बना देंगे, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही। Thanks for watching.